हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आज की हमारी इस म्यूजिकल वीडियो में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीख रहे हैं ए मेरे हमसफर पर प्यानो कैसे बजाना सीख सकते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ मैंने आपके लिए ये चार्ट बनाया है इस चार्ट से आपको पता लगता है कौन सी की को क्या कहते हैं इसका link description में आपको मिल लाएगा और दोस्तो हम जो भी song प्ले करते हैं अपनी वीडियो में उसका भी हम musical chart बनाके description में share करते हैं जिस से आपको पता लगेगा कि कौन सी की कितनी बार बजिये इस song में दोनों को download करना description से बिलकुल मत भूलेगा चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ और दोस्तों अगर आप इसका ऐसा printout निकाल लें तो और भी सीखना असान हो जाएगा आपके लिए तो दोस्तों पहले में एक बार आपके लिए क्लाइन प्ले कर देता हूं फिर हम सिखते हैं इसको कैसे बजाया हमने यह है सॉंग की पहली लाइन इसको सीखते हैं हम लोग कैसे बजा सकते हैं हमने इसको स्टार्ट किया और सीखा है मद्य सब्तक से मद्य सब्तक के कीज जो है उनसे बजाना सीख रहे हैं हम लोग स्टार्टिंग हो रही नी से नी द प से यह लाइन में जो कीज का इस्तमाल हुआ है वो है नी द प नी नी द प उसके बाद इतना सीखें कीज को क्या कहते हैं नी को तीन बर प्रेस के हमने फिर रे सा नी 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 रे सा नी इसके बाद द प द प मा फिर इसका आगला स्टैप है इतना सीखें पहले आप मा द मा मा द प मा मा द प मा इसके बाद रे नी द प प प रे नी द प प यह इस सौंग की पहली लाइन एक बार कम्बाइन करके प्ले करते हैं अगर आपको यहां तक समझ आ गया हो तो हम इस सौंग की नेक्स लाइन की तरफ चलते हैं नेक्स लाइन जो है वो कैसे प्ले हो रही है इसको सेखते हैं मैं एक फिंगर से बजा के दिखाता हूँ आपको इसके आगे यह दो स्टेप में था इन दोनों स्टेप को दो बर प्ले करने आपने इसके आगे बताता हूँ आपको इसके बाद जो अंतरा इस लाइन का वो इस तरीके से प्ले होगा नी नी रे सासा नी नी रे सासा पहले यहां तक सीखें नी नी रे सासा आपने सीख लिया था उसके बाद उसके बाद है दा सा दा पा मा रे नी दा पा पा यह सौंग की नेक्स लाइन थी इसके बाद में रिपीट आप वही प्ले कर सकते हैं तो दोस्तों यह था हमारा सौंग ए मेरे हमसफर आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट करके बताईएगा और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जाके सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद